नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से मैं स्वागत करता हूं आपका हमारे uniqueonlineguru चैनल में। जैसा कि मित्रों आप लोग देख रहे हैं कि हम लोग लूप की सीरीज़ में बात कर रहे हैं और लूप की सीरीज़ को हम लोग देख रहे हैं, तो उसी सीरीज़ में हमने इसके पहले देखा था कि वाइल लूप क्या होता है, जिसमें मैंने देखा था कि हम लोग कैसे किसी चीज़ को इटरेट कराते हैं या एग्जीक्यूट कराते हैं मैनी टाइम्स, मल्टीपल टाइम्स। हम लोग क्या करते हैं, किसी चीज़ को कैसे एग्जीक्यूट कराते हैं। जैसे हम लोग लूप को क्या कहते हैं, अपने कोड को बार-बार एग्जीक्यूट कराना ही लूप का प्रयोग कहलाता है। आप लोग ये चार चीज़ें जानते हैं बिल्कुल। और उसी के अंदर हमने वाइल लूप पढ़ा था, तो देखा था कैसे हम लोग इटरेट कराते हैं, ठीक है। जब तक मैक्सिमम तक नहीं पहुंचता है तब तक वो ऑटोमेटिक चलता रहता है। वाइल लूप का मतलब क्या होता है, जब तक वो अपने आखिरी, अ, चीज़ों तक नहीं पहुंचता तब तक वो क्या करता रहता है, चलता रहता है, तब तक नहीं रुक सकता है जब तक वो अपने लास्ट तक नहीं पहुंचता। तो ये हमने वाइल लूप दोस्तों देख लिया था, ठीक है। अब हम लोग बात करने वाले हैं फॉर लूप की। तो फॉर लूप भी हमने पढ़ा था। फॉर लूप में हमने बताया था कि हम लोग रेंज फंक्शन को यूज़ करते हैं, रेंज फंक्शन कैसे यूज़ होता है, ये सारी डिटेल्स मैंने बताई थी आप लोगों को। लेकिन आज मैं आप लोगों के लिए स्पेशली रेंज फंक्शन लेके आया हूं जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप लोग जानते हो इस चीज़ को, it is the most important, क्योंकि क्वेश्चंस दोस्तों यहीं से बनते हैं, चाहे वो o level हो या फिर कोई भी हो सेक्टर। तो range function is the most important. तो दोस्तों मैं बात कर रहा हूं ratnakar upadhyay और आप देख रहे हैं uniqueonlineguru चैनल। चलिए कुछ अच्छा सीखते हैं। तो दोस्तों हम लोग बात करते हैं रेंज फंक्शन की कि हम लोग रेंज फंक्शन क्या होता है। देखिए मैंने यहाँ पे एक छोटा सा डिफिनीशन लिख रखा है कि the range function return a sequence of number. ये क्या करता है, रिटर्न करता है एक सीक्वेंस ऑफ नंबर को starting from zero by default. Starting इसकी कहाँ से होती है, जीरो से होती है, क्योंकि आप लोगों को मैंने बताया है बार बार कि जो इसका इंडेक्सिंग स्टार्ट होता है कहाँ से, जीरो से स्टार्ट होता है। And increment by one by default. अब भाई देखो एक्चुअली क्या होता है, अगर हम लोग अपने अकॉर्डिंग कोई इंक्रीमेंट देते हैं तो that is, uh, hundred percent right, but by default that is one. Okay, and stop before the specified number. Stop क्या होता है, कंपलसरी होता है, हमें देना ही देना पड़ता ही है दोस्तों, ठीक है। एक्चुअली रेंज फंक्शन की बात करें तो रेंज फंक्शन में तीन चीज आता है। पहला आता है हमारा स्टार्ट, दूसरा आता है स्टॉप और तीसरा आता है स्टेप। इसका मतलब होता है स्टार्ट कहाँ से होगा, स्टॉप कहाँ पे होगा और इसके स्टेप कितना होगा, हम लोग बीच-बीच में कितना गैपिंग देंगे, कितना सीरियल देंगे, ये सारी चीज़ हमारे डिसाइड करती है दोस्तों। बहुत ही अच्छा होता है रेंज फंक्शन, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम लोग स्टार्ट को देखें तो स्टार्ट ऑपरेशनल को देखें तो एन इंटीजर Number specifying at which position to start. Actually क्या होता है कि जहाँ से हमारा स्टार्ट होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, स्टार्ट फंक्शन कहते हैं, ठीक है। बाय डिफॉल्ट वो कहाँ से स्टार्ट होता है, जीरो से, क्योंकि हमारा जो इंडेक्स नंबर बाय डिफॉल्ट कहाँ से होता है, जीरो से होता है। जब तक कि हम लोग कोई स्टार्ट पॉइंट दे ना दें तब तक क्या होता है हमारा वो जीरो से स्टार्ट होता है। फिर स्टॉप की अगर हम लोग बात करें तो an integer number specifying at which position to stop, not included, ये इंक्लूडेड नहीं होता है। एक्चुअली ये पोजीशन ऑफ स्टॉप हमें देना पड़ता है कि भाई मान लीजिए हमें रेंज टेन तक ही कैलकुलेट करना है तो टेन हमारा क्या होगा, स्टॉप होगा। हंड्रेड तक करना है तो हमारा हंड्रेड क्या होगा, स्टॉप होगा। अब स्टेप की अगर बात करें हम लोग तो an integer number specifying the increment incrementation default is one, यानी इसका मतलब क्या हुआ, स्टेप। अब जैसे मान लीजिए हमें क्या करना है, हंड्रेड से टेन तक लिखना है और हंड्रेड से टेन के बीच में टेन टेन का हमें डिवाइडेशन करना है, टेन टेन ही आए, तो क्या करते हैं हम लोग स्टेप फंक्शन का यूज़ करते हैं। वैसे ये बाय डिफॉल्ट वन दिखता है दोस्तों, ठीक है। देखिए मैंने यहाँ पे एक छोटा सा प्रोग्राम लिखा है आप लोगों के लिए, बाकी मैं आप लोगों को समझाता हूँ I D L A पे कैसे, अ, इसको हम लोग रन करते हैं दोस्तों, ठीक है। तो देखिए मैंने यहाँ पे एक प्रोग्राम लिखा है और एक, अ, आप लोग इतना तो जानते ही हो क्योंकि ये सारी चीज़ें एकदम एकदम छोटी हैं और, अ, आप लोगों के एकदम, अ, लेवल की हैं दोस्तों, ठीक है। तो मैं आपको बताऊं कि जैसे मान लीजिए मैंने लिखा x is equal to range six, तो फिर मैंने फॉर लूप दिया, क्या दिया, फॉर एन इन एक्स, ठीक है, दे दिया हमने। अब यहाँ एन की जगह कुछ भी दे सकते हो, एवरीथिंग, यू don't, यहाँ पे मतलब ऐसा कुछ भी नहीं है कि आप कुछ भी दे दो, ठीक है। यहाँ पे आप कुछ भी दे सकते हो। जब फॉर एग्जांपल की बात करें अगर हम लोग, तो यहाँ पे दे सकते हैं ratnakar भी दे सकते हैं, मेरा नाम है, आप लोगों को पता है, यहाँ पे मेरा नाम ratnakar है तो मैंने ratnakar दे दिया। लेकिन यहाँ प्रिंट में भी एक बात ध्यान समझिएगा, यहाँ पे प्रिंट में भी क्या लिखना पड़ेगा हमें, हमें ratnakar ही लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो हमने यहाँ पे दे दिया ratnakar, ओके। अब हम क्या करते हैं, इसको सेव करके रन कराते हैं। जैसे ही हम लोग इसको सेव करके रन कराते हैं, ये एरर आ रहा है। एरर क्यों आ रहा है इसको हम लोग देखते हैं, एरर दोस्तों क्यों आ रहा है, ठीक है। एक्स इज इक्वल टू दिया है हमने, यहाँ पे दिया है ratnakar, ratnakar. तो देखो भाई स्पेलिंग यहाँ पे गड़बड़ हो गई और आप लोगों को पता है कि इसका केस बहुत सेंसिटिव होता है। तो जैसे इसकी स्पेलिंग गड़बड़ हो गई, अब देखिए मैंने आप लोगों को बताया है कि इसका इंडेक्सिंग कहाँ से स्टार्ट होता है, जीरो से स्टार्ट होता है। तो देखिए यहाँ पे जीरो से स्टार्ट हुआ है दोस्तों, ठीक है। कहाँ से स्टार्ट हुआ है ये, ये जीरो से स्टार्ट हुआ है। तो सीधा सा फंडा है भाई कि ये जब जीरो से स्टार्ट हुआ है तो जीरो से फाइव तक ही जाएगा, क्योंकि सिक्स डिजिट ही इसको दोस्तों लेना है। तो ये हमारा क्या है, रेंज फंक्शन का पहला है, जिसको हम लोग कहते हैं स्टॉप, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, जिसको हम लोग कहते हैं स्टॉप। अगर हम बात करें इसी में, अगर हम बात करें इसी में क्या कि अगर, अ, जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पे दे दिया टू स्टार्ट दे दिया, क्योंकि टू हमारा ऑप्शनल होता है, स्टार्ट हमारा ऑप्शनल होता है, stepsize हमारा ऑप्शनल होता है, सिर्फ कंपलसरी स्टॉप होता है, ठीक है। तो हमने स्टार्ट दे दिया और फिर मैंने स्टॉप क्या दे दिया भाई, स्टॉप दे दिया टेन। अब ये हमारा क्या होगा कि जो हमारा ये स्टार्ट होगा टू से स्टार्ट होगा। क्यों स्टार्ट होगा? क्योंकि मैंने आप लोगों को बताया, मैंने आप लोगों को बताया है कि भाई इसमें अगर टू से ही स्टार्ट होगा और नाइन तक जाएगा, क्योंकि इसका जो फार्मूला होता है वो मन वन माइनस जे होता है, जे माइनस वन होता है। जैसे लास्ट में कोई भी कुछ भी हम लोग रेंज में लिख लें, आई थिंक सपोज आप लोग जानते होंगे ये सारी बात कि जैसे मान लीजिए मुझे लिखना है वन से टेन तक लिखना है तो वन से नाइन ही लिखेगा, क्योंकि हमारा जो रेंज फंक्शन होता है वो क्या होता है लास्ट में जे माइनस वन होता है। तो हमने क्या, अब यहाँ पे मैंने अगर यहाँ पे आप लोग ध्यान से देखिए कि मैंने यहाँ पे क्या दे दिया, स्टार्ट दे दिया टू से, तो ये कहाँ से स्टार्ट हुआ भाई, two three four five six seven eight nine दिया दोस्तों। अब बात समझ में आई। अगर मैं बात करूं कि इसमें टू का मैंने दे दिया क्या stepsize, क्या दे दिया टू का भाई, टू का मैंने दे दिया stepsize, और जैसे ही मैंने टू का stepsize दे दिया, देखिए two four eight six eight आया कि नहीं आया। देखो ये क्या हो गया, अगर हम लोग चाहें तो बहुत अच्छा टेबल भी लिख सकते हैं इसमें, ठीक है, टेबल भी क्रिएट कर सकते हैं यहाँ से फॉर लूप में। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो आप लोग जान सकते हैं रेंज फंक्शन के अकॉर्डिंग। तो रेंज फंक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। और इतना ही नहीं दोस्तों, मैंने आप लोगों को बताया कि ये पॉजिटिव निगेटिव बोथ होता है ना, इतना मैंने बताया था, आपको याद होगा। तो मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पे पॉजिटिव थोड़ा निगेटिव दे करके देखता हूँ, मैंने ज़ीरो किया और यहाँ पे मैंने क्या किया, टेन कर दिया, नहीं टेन नहीं किया हमने, यहाँ पे क्या किया, माइनस टेन कर दिया, ठीक है। अब हम लोग इसको सेव करके जैसे ही रन कराते हैं, देखिए ये टेन से स्टार्ट हुआ, कहाँ तक गया, वन तक गया, क्योंकि ये अब क्या है, पहले तो हमारा असेंडिंग ऑर्डर में चल रहा था, अब हमारा क्या है, ये डिसेंडिंग ऑर्डर में चल रहा है। तो नो डाउट इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, रूल्स हमारे सेम है इसमें, ठीक है। जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पे दिया और मैंने stepsize क्या दे दिया भाई, टू दे दिया, क्या दे दिया, टू दे दिया, एंडिंग पॉइंट हमारा फाइव है ही है। तो हम लोग जैसे इसको रन कराते हैं, देखिए अभी ये, ये ten eight six four two, ये क्या दे रहा है, डिसेंडिंग ऑर्डर में भी हमारा ये दे रहा है। तो दोस्तों कितना इजी है हमारा रेंज फंक्शन, आप लोग इसको जान सकते हो। एक्चुअली रेंज फंक्शन की बात करें तो एक्चुअली इसमें all argument must be integer positive और निगेटिव दोनों चीज़ होता है। तो मैंने आप लोगों को दोनों चीज़ें बता दिया कि पॉजिटिव और निगेटिव क्या होते हैं दोस्तों। देखो एक्चुअली क्या है, एक चीज़ आप लोग जान लो, एक रूल होता है इसमें कि can, can not pass string float any other types. Actually में क्या है कि हमारा स्ट्रिंग फ्लोट ये सारी चीज़ें इसमें पास नहीं होती है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। और step size value should not be zero, यानी मतलब क्या हुआ कि जो हमारा stepsize है वो कभी ज़ीरो नहीं हो सकता। तो ये इसके रूल्स हैं दोस्तों। हम आशा करते हैं कि ये आप लोगों को समझ में आ गया होगा रेंज फंक्शन, जो कि मैंने आप लोगों को स्टॉप भी बताया, ठीक है, स्टार्ट स्टॉप बताया और स्टार्ट स्टॉप stepsize तीनों मैंने आप लोगों को समझा दिया दोस्तों।
अगर आप लोगों को लगता है कि हमें कोई सुझाव देना चाहिए और इस वीडियो को और भी अच्छा बनाना चाहिए या फिर इसमें कोई कमी रह गई है, तो बिल्कुल आप लोग सुझाव अपना ज़रूर दीजिएगा हमें कमेंट्स में। मैं आप लोगों के कमेंट्स का वेट करूंगा। कमेंट में जब आप सुझाव दोगे तो मैं उसी अकॉर्डिंग क्या करूंगा, वीडियो को अपने बनाऊंगा। दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो एक बार लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों। शेयर तो बिल्कुल अपने फ्रेंड्स तक जरूर कर लेना। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद।